Hello everyone, TIKLE'S ACADEMY YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में KIRCHHOFF'S CURRENT LAW ये टॉपिक को हम आगे बढ़ाएंगे और आज हम इसका टेंथ प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। तो देखिए जो प्रॉब्लम आज हमें सॉल्व करना है वो आपके सामने है। क्वेश्चन में क्या लिखा है हम पढ़ेंगे। क्वेश्चन में लिखा है find the current flowing through twenty ohm and forty ohm resistance using K C L. देखो ये सर्किट दिया है, ये सर्किट में ये जो ट्वेंटी ओहम रेजिस्टेंस है और ये जो फोर्टी ओहम रेजिस्टेंस है इसमें से फ्लो होने वाला करंट हमें फाइंड आउट करना है बाय यूजिंग kcl. तो चलो हम ये प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे और ये प्रॉब्लम सॉल्व करने का टेक्निक बिल्कुल वैसा ही रहेगा जैसा हमने इसके पहले के प्रॉब्लम्स में यूज किए थे। अगर आप यहाँ प्रॉपरली चेक करेंगे तो यहाँ पे कितने नोड है, तो यहाँ पे सिर्फ एक ही नोड है, वो है नोड एक्स। नोड यानी क्या होता है? नोड यानी जंक्शन पॉइंट, जहां पे दो से ज्यादा ब्रांचेस मिलती है ऐसे जंक्शन पॉइंट को नोड कहते हैं। देखो ये है नोड एक्स। हम क्या करेंगे, ये नोड एक्स पे kcl अप्लाई करेंगे और सबसे पहले इसके अक्रॉस कितना वोल्टेज है वो हम पहले फाइंड आउट करेंगे। एक बार ये नोड के अक्रॉस अगर आपको वोल्टेज मिल गया तो वो वोल्टेज का यूज करके हम ये current I one I two आसानी से फाइंड आउट कर सकते हैं। ये ट्वेंटी ओहम में से फ्लो हो रहा है I one, ये ऑलरेडी जो एग्जाम में जब सर्किट ये आया था तब ये ऑलरेडी I one और आई टू वहां पे ऐसा दिया हुआ था, आपको चेंज करने की जरूरत नहीं है। तो ये ट्वेंटी ओहम में से फ्लो होने वाला I one हमें फाइंड आउट करना है और ये फोर्टी ओहम में से फ्लो होने वाला आई टू भी हमें फाइंड आउट करना है और ये दोनों current I one I two हमें चाहिए तो उसके लिए सबसे पहले ये नोड के अक्रॉस का वोल्टेज फाइंड आउट करना पड़ेगा। तो चलो जैसा हमने कहा ये नोड पे हम सबसे पहले kcl अप्लाई करेंगे। तो हम यहां पे लिखेंगे apply K C L at node X। तो ये जो नोड एक्स है सबसे पहले हम चेक करेंगे कि ये नोड पे कितने ब्रांचेस मिल रहे हैं। तो ये जो नोड है इस पे तीन ब्रांचेस मिल रहे हैं। देखो ये एक ब्रांच है ब्रांच वन, ये एक ब्रांच है ब्रांच टू और ये है ब्रांच थ्री। ये तीनों ब्रांचेस जो है ये नोड पे यहाँ पे मिल रहे हैं, ठीक है, इसलिए हम वो नोड पे kcl अप्लाई कर रहे हैं। अगर आप प्रॉपरली चेक करेंगे तो यहाँ पे भी एक नोड है, देखो यहाँ पे भी नोड है, लेकिन ये नोड के अक्रॉस का पोटेंशियल जीरो हो जाएगा। वो इसलिए क्योंकि ये नोड को हमने अर्थ किए हैं, यहाँ पे अर्थिंग है, ये अर्थ का सिंबल है। अर्थिंग करने से क्या हुआ, इसके अक्रॉस का जो पोटेंशियल है, इसके अक्रॉस का जो वोल्टेज है वो जीरो हो गया। हमें सिर्फ ये नोड के अक्रॉस का वोल्टेज हमें फाइंड आउट करना है, इसलिए हम वहां पे kcl अप्लाई कर रहे हैं। अब kcl अप्लाई करते समय कैसे इक्वेशन लिखना वो आप समझ लो, काफी सिंपल है। आपको क्या करना है, यहाँ पे ये जितने भी ब्रांचेस है वो ब्रांचेस में जो कुछ भी करंट फ्लो हो रहा है वो करंट बस वो नोड पे एंटर कर रहा है या लीव कर रहा है वो बस आपको चेक करना है। जो करंट नोड पे एंटर करेगा उसको आपको निगेटिव में ले लेना है और जो करंट नोड से लीव करेगा उसको आपको पॉजिटिव में ले लेना है। देखो हम यहां पे लिख के देते हैं, जो करंट एंटर करेंगे जो करंट एंटर करेंगे उसको आपको निगेटिव में लेना है और जो करंट लीव करेंगे उसको आपको पॉजिटिव में ले लेना है, ठीक है। ये KCL अप्लाई करते समय आपको ये रूल ध्यान में रखना है। अगर आपने इसका उल्टा रूल लिए तो भी कोई दिक्कत नहीं है। देखो डिफरेंट डिफरेंट बुक्स में डिफरेंट डिफरेंट दिया है, कुछ बुक्स में ये रूल दिया है तो कुछ बुक्स में इसका उल्टा रूल दिया है। उल्टा रूल मतलब जो करंट लीव कर रहे हैं वो वो वहां पे निगेटिव में होंगे और जो करंट एंटर कर रहे हैं वो वहां पे पॉजिटिव में होंगे। अगर आप वो रूल के थ्रू सॉल्व करेंगे तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता, फाइनल जो आंसर है वो एक ही आएगा, ठीक है। आंसर एक ही आता है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। तो फिलहाल हम ये रूल लेके सॉल्व करने वाले हैं। ये रूल के अकॉर्डिंग जो करंट पर्टिकुलर नोड पे एंटर करेंगे उसको हम निगेटिव मिलेंगे और जो करंट वो नोड से लीव करेंगे उसको हम पॉजिटिव मिलेंगे, ठीक है। तो ये नोड की अगर बात करें तो यहाँ पे हमने काउंट किया है, यहाँ पे तीन ब्रांचेस है, तो तो यहाँ पे तीनों ब्रांचेस में ऑलरेडी करंट जो है वो यहाँ पे दिया है। देखो ये जो ब्रांच है, ये ब्रांच में से करंट फ्लो दिया है I one, ये ब्रांच में से करंट फ्लो दिया है आई टू और ये ब्रांच में फ्लो हो रहा है that is two ampere, ठीक है। और ये जो करंट का डायरेक्शन है I one, देखो ये करंट का डायरेक्शन I one ऐसा है, ठीक है। और ये जो करंट I to है इसका डायरेक्शन ऐसा है और ये जो करंट है टू एम्पियर इसका डायरेक्शन इस तरह से है, ये देखिए ऐसा, ये ये इधर से ऐसा आ रहा है। तो यहाँ पे चेक करो कि कौन सा करंट नोड पे एंटर कर रहा है और कौन सा करंट नोड से लीव कर रहा है। तो यहाँ पे अगर आप चेक करेंगे तो ये जो करंट I one है ये नोड पे एंटर कर रहा है, ठीक है। ये जो करंट टू एम्पियर है ये भी नोड पे एंटर कर रहा है, लेकिन ये जो करंट I to है ये नोड से लीव कर रहा है। एंटर कर रहा है मतलब अंदर की तरफ आ रहा है और लीव कर रहा है मतलब बाहर की तरफ जा रहा है, ठीक है। तो ये देखो ये जो करंट I one है ये एंटर कर रहा है, इसलिए वो जो है I one वो हम यहाँ इक्वेशन में लिखते समय यहाँ पे नेगेटिव में लिखेंगे, that is minus of I one, ठीक है। और ये जो करंट I to है ये नोड से लिफ्ट कर रहा है, मतलब ये नोड से बाहर जा रहा है। अगर ये नोड से बाहर जा रहा है तो उसको हम पॉजिटिव में लेंगे, तो हम यहां लिख लेंगे प्लस ऑफ I to, ठीक है। और ये जो करंट टू एम्पियर है ये नोड पे एंटर कर रहा है, मतलब ये नोड की तरफ जा रहा है, अंदर की तरफ जा रहा है, तो ये माइनस ऑफ टू लिखेंगे इक्वल्स टू जीरो। देखो इस तरह से हमने यहाँ पे वो पर्टिकुलर नोड पे जो भी करंट्स एंटर कर रहे हैं या लीव कर रहे हैं उनका हमने यहाँ पे समेशन कर लिया है और ये हमने KCL का इक्वेशन यहाँ बना लिए, ठीक है। ये निगेटिव में आया और ये भी निगेटिव में आया, ऐसा क्यों? क्योंकि ये दोनों करंट जो है ये नोड पे एंटर कर रहे हैं, ये पॉजिटिव में आया क्योंकि ये नोड से लीव कर रहा है, ठीक है। अगर आपने इसका उल्टा रूल अगर आपने लिए तो आपका यहाँ पे सिर्फ साइन चेंज हो जाएगा, ये पॉजिटिव ये पॉजिटिव हो जाएगा और ये निगेटिव हो जाएगा, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, फाइनल आंसर एक ही आएगा, ठीक है। तो फिलहाल हमने ये इक्वेशन लिख लिए और अब हम क्या करेंगे, अब ये जो current I one I two जो हमने यहाँ पे लिख लिया है इसको हम V by are के फॉर्म में लिखेंगे, क्योंकि करंट का फार्मूला होता है current I equals to V by R by using Ohm's law, ठीक है। इसका मतलब यह है कि आप करंट I को V by are के फॉर्म में लिख सकते हैं, तो ये करंट I one को भी हम V by are के फॉर्म में लिख लेंगे और ये आई टू को भी हम V by are के फॉर्म में लिख लेंगे। तो किस तरह से लिखेंगे जरा ध्यान से देखिए। सबसे पहले हम आई टू को यहां पे लिख लेंगे। देखो आई टू, ये जो करंट I to है ये कहां से कहां जा रहा है, ठीक है, वो आपको चेक करना है। तो ये जो करंट I to है ये नोड एक्स से ये अर्थ की तरफ जा रहा है। देखो अर्थ, और हमने क्या कहा था, अर्थ के अक्रॉस पोटेंशियल क्या होगा, तो ये ये जो नोड है जो हमने अर्थ किया है इसके अक्रॉस का पोटेंशियल जीरो है, इसके अक्रॉस का वोल्टेज जीरो है, इसके अक्रॉस का पोटेंशियल, इसके अक्रॉस का जो वोल्टेज है वो हम ले लेंगे Vx, और इसके अक्रॉस का जो पोटेंशियल वो है जीरो। इतना तो आपको पता है, current always flows from higher potential to the lower potential. तो इसके अक्रॉस का पोटेंशियल ज्यादा है, इसके अक्रॉस का पोटेंशियल कम है, ये हायर पोटेंशियल ये लोअर पोटेंशियल, तो जाहिर सी बात है इसके अक्रॉस का वोल्टेज हो गया that is Vx minus zero, और इसके बीच में क्या है फोर्टी ओहम। इसका मतलब अगर हम आई टू को अगर आ, देखें तो आई टू को अगर आपको V by are के फॉर्म में आ, लिखना है तो वो कुछ ऐसा हो जाएगा, that is Vx minus zero divided by forty. ये हमने आई टू को V by are के फॉर्म में लिख लिए, और अब I one को चलो V by are के फॉर्म में लिखते हैं। चेक करो I one कहां से कहां जा रहा है। ये जो I one है ये देखो यहां पे एक वोल्टेज सोर्स दिया है, ट्वेल्व वोल्ट का वोल्टेज सोर्स, इधर प्लस है इधर माइनस है। ये जो करंट I one है ये ट्वेल्व वोल्ट से ये नोड की तरफ जा रहा है, इसका मतलब इधर का पोटेंशियल ज्यादा इधर का पोटेंशियल कम, ये हायर पोटेंशियल ये लोअर पोटेंशियल। इसका मतलब अगर आप इसको V by are के फॉर्म में अगर लिख लिए तो यहां देखो यहां पे आर कितना है ट्वेंटी ओहम है, तो उसको अगर आप V by are के फॉर्म में लिखोगे तो कुछ ऐसा होगा, twelve minus twelve minus V X divided by कितना है उसके बीच में ट्वेंटी ओहम का रेजिस्टेंस है इसलिए, और आई टू के सामने प्लस है तो यहां प्लस दे दो, I one के सामने माइनस है तो यहां माइनस दे दो। लेकिन आप अगर आप इसको माइनस दे रहे तो आप इसको ब्रैकेट में दे दो क्योंकि ये पूरे इसको माइनस लगना चाहिए, और ये माइनस टू जो है वो एज it is रखो इक्वल्स टू जीरो। तो ये देखिए फाइनली हमने ये स्टेप कंप्लीट कर लिया। ये काफी इंपॉर्टेंट स्टेप था, ये नंबर ऑफ स्टूडेंट्स को यहाँ पे समझ में नहीं आता, लेकिन आपको बस क्या करना था कि करंट I one I to को V by are के फॉर्म में सेट करना था, क्योंकि करंट I माने V by are होता है अकॉर्डिंग टू ओम्स लॉ, तो हमने वही किया है। ये I one को हमने V by are के फॉर्म में लिखे, आई टू को भी हमने V by are के फॉर्म में लिखे। करंट हमेशा higher potential to lower potential flow होता है, तो ये करंट I to ये नोड एक्स से जीरो की तरफ जा रहा है, तो इसके अक्रॉस का जो वोल्टेज है, ये जो नोड एक्स है इसके अक्रॉस का वोल्टेज है we x, तो V X minus zero divided by forty I two के लिए हमने लिखे, और I one के लिए क्या लिखे, ये ट्वेल्व वोल्ट से ये नोड की तरफ जा रहा है, it means twelve minus V X divided by twenty ऐसा होना था, तो ये हमने यहां लिख लिए। ठीक है, समझ में आया। और अब इसको आगे कंटिन्यू करो, देखो पूरे इसमें यहाँ पे we x unknown है, इसको सॉल्व करो तो आपको यहाँ पे we x मिल जाएगा। तो चलो इसको सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे इसको स्प्लिट कर लेंगे, ये ट्वेल्व बाई ट्वेंटी करेंगे और ये we x by twenty करेंगे, और ये माइनस से भी हम यहाँ पे मल्टीप्लाई कर लेंगे, तो ये कुछ ऐसा रहेगा माइनस ट्वेल्व बाई ट्वेंटी, ठीक है, plus V X by twenty, ठीक है, plus V X by forty और ये जो माइनस टू है इसको राइट हैंड साइड में शिफ्ट करो तो टू हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट क्या था, तो ये सबसे इंपॉर्टेंट, ये माइनस से हमने दोनों टर्म्स को अंदर में मल्टीप्लाई कर लिए, इसको स्प्लिट भी किए और इसको मल्टीप्लाई भी कर लिए, ठीक है। और अब यहाँ से जो है we x common ले लो और ये जो टर्म है इसको राइट हैंड साइड में शिफ्ट करो तो ये कुछ ऐसा हो जाएगा, we x हमने कॉमन ले लिए और ये बचेगा one by twenty plus one by forty, ठीक है, equals to two plus twelve by twenty. और अब इसको हम सॉल्व करेंगे तो इसको सॉल्व करना काफी आसान है, we x, ठीक है। और ये ब्रैकेट को आपको सॉल्व करना है तो ब्रैकेट को सॉल्व करने के बाद इसका आंसर आएगा that is zero point zero seven five. आप चाहे तो यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से सॉल्व कर सकते हैं या तो डायरेक्टली आप कैलकुलेटर का यूज करो, कोई फर्क नहीं पड़ता। और राइट हैंड साइड में इसको अगर आप सॉल्व करोगे तो इसका आंसर आएगा that is two by two point six, इसका आंसर आएगा टू पॉइंट सिक्स। बस ये टू पॉइंट सिक्स को डिवाइड कर लो तो two point six divided by zero point zero seven five करो तो इसका आंसर आएगा that is thirty four point six six six. तो ये हमें we x यहाँ पे मिल जाएगा, हमने निकाले हैं thirty four point six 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 volt. तो ये हमें क्या मिल गया, ये हमें वो नोड के अक्रॉस कितना वोल्टेज है वो हमें यहाँ पे पता चल गया। हमने जैसा आपको स्टार्टिंग में कहा था कि ये नोड एक्स के अक्रॉस का पहले आपको वोल्टेज फाइंड आउट करना है, तो ये वोल्टेज हमने निकाल लिए thirty four point six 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 volt. और अब यही वोल्टेज का यूज करके अब हम आसानी से current I one I two find out कर सकते हैं। तो चलो सबसे पहले हम करंट I one और आई टू यहाँ पे अगर फाइंड आउट करना है तो सबसे पहले हम current I one find out करेंगे। तो current I one find out अगर आपको करना है तो कैसे फाइंड आउट करेंगे, तो करंट I one जो है वो कहां से कहां जा रहा है, तो ये करंट I one जो है ये ट्वेल्व वोल्ट से ये नोड की तरफ जा रहा है। तो हमने आई I one के लिए यहाँ पे क्या लिखे थे, देखो I one के लिए हमने लिखे थे ये we by are के फॉर्म में, यही उठा के आपको यहां लिखना है। तो ये हमने यहां लिख लेंगे twelve minus V X divided by twenty, ठीक है। ये जो हमने I one के लिए जो हमने we by are का फॉर्म तैयार किए थे, बस इसी को उठा के हमने यहाँ पे लिख लिए। बस ये we x का वैल्यू जो है वो आपको यहाँ पुट करना है, ये माइनस में आएगा आंसर, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। We x का आंसर क्या था, तो thirty four point six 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 हम ये लिख लेंगे और डिवाइडेड बाय ये ट्वेंटी, ठीक है। और अब बस इसको आपको कैलकुलेटर में सॉल्व करना है, तो देखते हैं ये क्या आता है। तो ये हम लिख लेंगे twelve minus thirty four point six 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 divided by twenty, तो ये आ चुका है that is minus one point one three three. तो ये माइनस में आया है तो माइनस में ही लिखना पड़ेगा one point one three three ampere. ये हमने करंट I one यहाँ पे फाइंड आउट कर लिए। और अब current I two find out करेंगे, लेकिन आपके मन में आएगा कि ये जो हमने करंट जो माइनस में निकाले हैं, हमें इसका माइनस साइन अगर रिमूव करना है तो क्या करें। देखो माइनस अगर आपको रिमूव करना है तो इसके लिए एक ऑप्शन है। तो ये जो माइनस साइन है ये कौन से डायरेक्शन के लिए है, देखो ये जो करंट का डायरेक्शन I one यहाँ पे जो ऑलरेडी दिया है ये डायरेक्शन के लिए ये माइनस है, इसका मतलब ये हमने डायरेक्शन लिए तब जाके ये माइनस में आया।
तो ये माइनस में आया, ये राइट साइड के डायरेक्शन के लिए, देखो इसका डायरेक्शन यहाँ पे ऐसा राइट साइड दिया है, इस टाइप के डायरेक्शन के लिए माइनस है। लेकिन अगर आप यहाँ पे माइनस साइन हटा देंगे तो हम ऐसा लिख सकते हैं I one equals to one point one three three ampere. और अब हमने माइनस साइन हटा दिए तो डायरेक्शन यहाँ पे चेंज करना पड़ेगा। तो देखो डायरेक्शन हम ऐसा चेंज कर सकते हैं और माइनस उसके वजह से हट जाएगा। देखो ये इस तरह से आप एग्जाम में ऐसा लिख लेंगे तो भी आपको फुल मार्क्स मिलेंगे, ऐसा लिखेंगे तो भी फुल मार्क्स मिलेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। आप यहाँ पे ब्रैकेट में ऐसा डायरेक्शन शो कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये हमने I one यहाँ पे निकाल लिए, लेकिन प्रॉब्लम कंप्लीट नहीं हुआ, हमें आई टू भी यहाँ पे फाइंड आउट करना है। तो चलो यहाँ पे हम आई टू फाइंड आउट कर लेते हैं। आई टू अगर फाइंड आउट करना है तो आई टू के लिए we by are का फॉर्म क्या था, तो ये देखो आई टू के लिए आई टू के लिए we by are का फॉर्म ये था, that is V X minus zero by forty, it means V X by forty. तो ये हम यहाँ लिख लेंगे we x by forty. तो we x का वैल्यू हमें पुट करना है, तो हम यहाँ पुट कर लेंगे thirty four point six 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 by forty. बस इसको सॉल्व कर लो कैलकुलेटर में, तो इसका आंसर आएगा that is zero point eight six six. तो ये हम यहाँ लिख लेंगे I two zero point eight six six ampere. और इसका जो डायरेक्शन है, आप चाहे तो डायरेक्शन लिख सकते हैं। ये आई टू का डायरेक्शन ऑलरेडी ऐसा डाउनवर्ड दिया था, तो डाउनवर्ड डायरेक्शन के साथ ही हमने सॉल्व किए हैं और आंसर पॉजिटिव नहीं आया है, उसका साइन वगैरह उसका डायरेक्शन वगैरह कुछ भी आपको चेंज करने की जरूरत नहीं है। तो फाइनली ये हमें आई टू भी यहाँ पे मिल गया। तो क्वेश्चन में जो कुछ भी फाइंड आउट करने के लिए कहा था वो हमने फाइंड आउट कर लिए। क्वेश्चन में कहा था find the current flowing through twenty ohm and forty ohm resistance. तो ट्वेंटी ओम में से फ्लो होने वाला करंट ये है I one और फोर्टी ओम में से फ्लो होने वाला करंट ये है आई टू, और प्रॉब्लम यहीं पे कंप्लीट हो गया। उम्मीद करते हैं कि ये प्रॉब्लम आपको समझ में आया होगा। ये प्रॉब्लम आपको अपनी प्रैक्टिस बुक में जरूर सॉल्व करके देख लेना चाहिए। ये था KIRCHHOFF'S CURRENT LAW, ये टॉपिक का प्रॉब्लम नंबर टेन। इसके पहले जो हमने इसके नाइन प्रॉब्लम्स लिए थे वो भी आपको स्टडी कर लेना चाहिए, और इसके आने वाले दिनों में हम इसके और भी नंबर ऑफ प्रॉब्लम्स कवर करेंगे ताकि इसकी अच्छी खासी प्रैक्टिस हो जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.